Hello students, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Middha. Students, आज की class में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the economic GK, the economic current affairs of 11th of April 2021 to the 17th of April 2021, यानी कि थर्ड वीक ऑफ अप्रैल 2021 हम बोल सकते हैं, जिसके इकोनॉमी से रिलेटेड current affairs को हम डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली फाइनेंशियल सिस्टम की बात करूं, बैंकिंग सिस्टम की बात करूं, एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करूं, रूरल डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं, इंडियन इकोनॉमी की बात करें, उसके अलावा हम बात करेंगे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की या फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं हमारे, जिनको हम कवर करते हैं हमारे इकोनॉमिक current affairs की class के अंदर। तो बढ़ते हैं class की तरफ, class को स्टार्ट करेंगे। बट class को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं class की तरफ, आज की class को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे बात कर रहे हैं हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक न्यूज़ देखने को मिलता है, current affairs देखने को हमें मिल रहा है, जो क्या कहता है, Nomura revises India's financial year 2022 growth to 12.6% from the 13.5%। ये न्यूज़ आपने पढ़ी। अब सबसे पहले तो ग्रोथ रेट की बात हुई। ग्रोथ, ये ग्रोथ क्या होती है? ग्रोथ बोलूँ तो यहाँ पर बात होती है जीडीपी की। जीडीपी, अब ये जीडीपी क्या है? That is gross domestic product. Gross domestic product, Hindi में हम इसको बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद। The final market value of goods and services produced within an economy, इसको हम क्या बोलते हैं? जीडीपी बोलते हैं। तो नोमुरा, नोमुरा बेसिकली एक जापानीज कंपनी, एक जापानीज फर्म है, it is a brokerage firm Nomura. तो एक जापान की कंपनी है। इसने भारत की ग्रोथ रेट को, इंडिया के ग्रोथ रेट को, इंडिया की इकोनॉमी को प्रेडिक्ट किया, प्रोजेक्शन लगाया। इसने पहले बोला था कि भारत फाइनेंशियल ईयर 22 यानी कि 2021-22, जो वित्तीय वर्ष अभी चल रहा है, जो फाइनेंशियल ईयर अभी चल रहा है, that is 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक की बात हो रही है। फाइनेंशियल ईयर 22 में भारत की जो, भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगा वो रहेगा 12.6%। ये किसने बोला? ये नोमुरा ने बोला। पहले इसने 13.5 बोला था, अब डिक्रीज करके 12.6 कर दिया है। तो नोमुरा ने रिवाइज किया, रिवाइज किया मतलब चेंज किया। तो ये आपको ध्यान रखना है, नोट कर लेना है। इसके अलावा नोमुरा ने जो कैलेंडर ईयर्स हमारे, अभी हमने फाइनेंशियल ईयर की बात करी, जो कैलेंडर ईयर हमारे हैं, कैलेंडर ईयर क्या हुआ, 1 जनवरी से लेके 31 दिसंबर तक, उसके लिए भी प्रेडिक्शन कर रखी है। तो 2020 की बात करूँ तो माइनस सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट, दो हज़ार इक्कीस की बात करूँ तो 11.5% पॉजिटिव है ये, एंड 2022 की बात करूँ तो सात प्रतिशत, सात प्रतिशत।
तो ये GDP Growth Rate यहाँ पर दर्शाए गए हैं Nomura के द्वारा, Nomura के द्वारा। अपनी प्रीवियस क्लासेस में हम बाकी एजेंसियों की बात भी कर चुके हैं, ठीक है। जो भी चेंज होता है, जब भी चेंज होता है वैल्यूज़ में तो आपको मैं नोट करवा देता हूँ, तो आपको नोट करते जाना है क्योंकि पेपर में इनको देख, इनको लेके क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ता हूँ। किसी तरह का डाउट हो जीडीपी को लेके, इस न्यूज़ को लेके, इस करंट अफेयर को लेके, you can ask in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे आता है the finance ministry widens scope of the ECLGS। ECLGS बोले तो emergency credit line guarantee scheme includes the health care sector. तो देखिए अभी अभी हमारा जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, वित्त मंत्रालय है, इसने ECLGS scheme को एक्सटेंड कर दिया, हेल्थ सेक्टर को इंक्लूड कर लिया गया इस सेक्टर के अंदर, हेल्थ सेक्टर को इंक्लूड कर लिया गया इस स्कीम के अंदर। सबसे पहले तो ये ECLGS क्या है? That is emergency credit line guarantee scheme, emergency credit line guarantee scheme. देखिए 2020 में जब कोविड नाइन्टीन आया और कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़े, सरकार ने लॉकडाउन लगाया, तो देश की जो वित्तीय हालात थे वो बहुत खराब हुए, ठीक है। देश में फाइनेंशियल क्राइसिस आए, वित्तीय संकट आने शुरू हो गए। तो जो हमारा एमएसएमई सेक्टर था, जो हमारा एमएसएमई सेक्टर था उसको थोड़ा सा सपोर्ट प्रोवाइड करवाने के लिए सरकार ने emergency credit line guarantee scheme start कर दी। Emergency credit line guarantee scheme start कर दी। इस emergency credit line guarantee scheme के अंदर सरकार ने क्या टारगेट रखा कि तीन लाख करोड़ रुपए, तीन लाख करोड़ रुपए इन सेक्टर्स को हम चैनलाइज करेंगे एमएसएमईज के अंदर, जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स हमारे वर्क करते हैं एमएसएमईज के अंदर, उनको हम पैसा प्रोवाइड करेंगे। और आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसको लेके एक कमेटी बनाई, that is RBI ने एक कमेटी बनाई। उस कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए थे केवी कामत, केवी कामत। अब कामत कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी, उस रिपोर्ट के अंदर केवी कामत ने, केवी कामत रिपोर्ट ने 26 सेक्टर्स आइडेंटिफाई किए कि 26 सेक्टर के लिए ये डिफरेंट डिफरेंट 26 सेक्टर है जिनके लिए ये स्कीम को चलाया जाना चाहिए, जिनके लिए स्कीम को हमें एक्सटेंड करना चाहिए। वो 26 सेक्टर यहाँ पर केवी कामत की कमेटी रिपोर्ट ने दिए थे। अब 26 सेक्टर के लिए स्कीम को तो आइडेंटिफाई किया गया था, चलाया गया था, ठीक है। उसके अलावा सरकार ने अभी अभी हेल्थ सेक्टर को भी इंक्लूड कर लिया इसके अंदर, हेल्थ सेक्टर को भी इंक्लूड कर लिया गया इस स्कीम के अंदर, इस स्कीम के अंदर। अब इससे होगा क्या, ठीक है, ऐसे ऐसी कंपनीज, ऐसी एमएसएमईज या एसएमईज जो कि हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर वर्क कर रही हैं, ठीक है, तो उनके अंदर काम कर रहे जो एसएमए वन के अंदर जो कंपनीज आती हैं, एसएमए बोले तो स्पेशल मेंशन अकाउंट वन के अंदर जो कंपनीज आती हैं, उनको यहाँ पे पैसा प्रदान किया जाएगा, यानी कि लोन दिए जाएंगे उन कंपनीज को, फाइनेंशियल सपोर्ट प्रदान की जाएगी। देखिए एसएमए वर्ड यूज किया मैंने, एसएमए क्या होता है? That is special mention account, special mention account. Special mention account होते क्या है?
देखिए एसेट्स के ना बैंक जब पैसा, बैंक या फाइनेंशियल कंपनी जब पैसा चैनलाइज करते हैं तो there are some kinds of assets. तो सबसे पहले तो स्टैंडर्ड एसेट होता है। स्टैंडर्ड एसेट बोले तो आ, मेरे पास जो पैसा मैंने बैंक से लिया उसको हर महीने मैं टाइमली वापस कर रहा हूँ, बट कभी कभी मेरे थोड़े दिन ऊपर नीचे होने लग जाते हैं, that is उसको हम बोलते हैं स्पेशल मेंशन अकाउंट। ठीक है, ये तीन टाइप से आगे क्लासीफाइड है, ये तीन टाइप से आगे क्लासीफाइड है, S M A one two three. अब वन के अंदर क्या है, अगर मैंने तीस दिन तक पैसा नहीं दिया, जीरो से लेके, ठीक है, एक दिन से लेके तीस दिन तक अगर मैं बैंक का इंस्टॉलमेंट नहीं पे कर रहा हूँ तो मेरा स्पेशल मेंशन अकाउंट वन है। उसके बाद इकतीस से लेके साठ तक मेरा आ जाता है टू में, उसके बाद सिक्सटी वन से लेके नब्बे दिन तक मेरा आ जाएगा किसमें, स्पेशल मेंशन अकाउंट थ्री के अंदर। ठीक है, जब मैं पैसा नहीं पे कर रहा, जब मैं पैसा नहीं पे कर रहा तो एस एम ए वन के अंदर जो अभी पर्सन है जो हेल्थ से, हेल्थ सेक्टर से जुड़े हुए हैं कंपनीज है, उनको यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा, उनके लिए स्कीम को एक्सटेंड किया गया, उनके लिए स्कीम को एक्सटेंड किया गया है। इसके अलावा अभी ये जो emergency credit line guarantee scheme है, इसको पहले अक्टूबर तक चलाया गया था, अक्टूबर 2020 तक चलाया गया था, उसके बाद इसको एक्सटेंड किया गया, एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है, एक्सटेंड किया गया था नवंबर तक, नवंबर के बाद इसको मार्च तक एक्सटेंड कर दिया गया था, नवंबर के बाद इसको मार्च तक एक्सटेंड कर दिया गया था। अब मार्च तक एक्सटेंड किया गया तो अब इसको एक्सटेंड कर दिया गया मार्च के, यानी कि इकतीस मार्च 2021 के बाद इसको तीन महीने के लिए फिर से एक्सटेंड कर दिया गया, यानी कि अब 30 जून 2021 तक ये स्कीम वैलिड है। ये emergency credit line guarantee scheme है। अभी इसका बेसिकली 3.0 वर्जन चल रहा है, तीसरा वर्जन चल रहा है। ये तीसरा वर्जन मैं आपको बताऊंगा कि इस तीसरे वर्जन में बेसिकली जो छः साल का लोन टर्म रहेगा, दो साल का मोराटोरियम पीरियड रहेगा, ये सारी बातें हम आगे करते हैं। और ये जो ECLGS scheme है इसको कौन सी कंपनी ऑपरेट कर रही है, that is National Credit Guarantee Trustee company. ठीक है, ये यहाँ पर गारंटी प्रोवाइड करती है क्योंकि कोलेट्रल फ्री लोन्स है, कोलेट्रल फ्री यहाँ पे वर्क चल रहा है। अब जैसे कि मैंने बात की ECLGS scheme की, तो सरकार ने 2020 में आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत पे इसको स्टार्ट किया था। ठीक है, जो भी बेसिकली कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन लगा और आपदाएं आई, उसको उससे लोगों को निकालने के लिए और एमएसएमईज के लिए मेनली इसको स्टार्ट किया गया था, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। इसके बाद सरकार ने इसके अंदर तीन पार्ट अभी तक चल चुके हैं। सबसे पहले आता था emergency credit line guarantee scheme 1.0। ठीक है, इसके अंदर collateral free and fully guaranteed additional credit provide किया गया एमएसएमईज को, मुद्रा बोरोवर्स को एंड बिजनेस एंटरप्राइजेस को। ठीक है, बेसिकली कितना, तो basically 20% of their credit outstanding, उतना पैसा उनको बढ़ा दिया गया, 20% जितना उनका क्रेडिट आउटस्टैंडिंग था उसका 20% इनको दे दिया जाए। इसके अलावा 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 एमएसएमईज को 25 करोड़ रुपया उनकी आउटस्टैंडिंग का दिया जाएगा, 25 करोड़ रुपया। ठीक है, तो ऐसी एमएसएमईज जिनका टर्नओवर 100 करोड़ है, ठीक है, 100 करोड़ या 100 करोड़ से ज़्यादा है, वही इसके अंदर एप्लीकेबल थे, एलिजिबल थे। उसके बाद का, केवी कामत कमेटी की रिपोर्ट आती है तो E C L G S two point O आता है, जिसके चलते हुए 26 सेक्टर इंक्लूड किए गए। जैसे मैंने आपको बताया 26 सेक्टर आइडेंटिफाई किए गए और उनको इंक्लूड किया गया। अब हेल्थ केयर सेक्टर 50 करोड़ से लेके 500 करोड़ रुपए तक का क्रेडिट इनको दिया जाए, आउटस्टैंडिंग क्रेडिट जिनका इन कंपनीज को पैसा यहाँ पे दिया जाए। उसके बाद हमारा आता है emergency credit line guarantee scheme 3.0। इसके अंदर 40% का यहाँ पर टारगेट सेट कर दिया गया। पहले वाले में आप देख सकते हो 20% था, अब 40% कर दिया गया, यानी कि डबल कर दिया गया, डबल कर दिया गया। छः साल का टेन्योर रहेगा लोन का और दो साल का मोराटोरियम पीरियड रहेगा emergency credit line guarantee scheme 3.0 के अंदर। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि अभी ये कौन से सेक्टर के लिए अभी स्कीम को आइडेंटिफाई किया गया है, that is health care sector. Health care sector के लिए अभी इसको आइडेंटिफाई किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। कमेटी भी ध्यान में रखना है, कौन सी कमेटी थी, केवी कामत कमेटी। कोई डाउट हो तो you can ask in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना अगर किसी भी तरह का कोई डाउट आता है तो। नेक्स्ट, पीयूष गोयल ने लॉन्च किया ई सेंटा, एक electronic market place for the aqua farmers. सबसे पहले तो ये एक्वा फार्मर्स क्या होते हैं, ठीक है, एक्वा, एक्वा मतलब पानी के साथ काम करने वाले जो फार्मर्स होते हैं, दैट इज फिशरीज वाले फार्मर, एग्जांपल फिशरीज वाले फार्मर्स जो होते हैं, that is the aqua farmers. तो उनके लिए एक इलेक्ट्रॉनिक सेलिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जिसका फुल फॉर्म क्या है, e Santa and electronic solution for augmenting augmenting NACSA farmers trade in aquaculture. Aquaculture, aquaculture is basically the study of aqua farmers. तो यहाँ पर ये जो NACSA है ये क्या है, national centre for sustainable aquaculture, clear, national centre for sustainable aquaculture. तो मरीन प्रोडक्ट्स जो होते हैं, ठीक है, marine products export development authority का एक पार्ट है, एक बॉडी है, that is national centre for the sustainable aquaculture. तो basically electronic solution for augmenting the trade in aquaculture, NACSA farmers trade in agriculture. तो बेसिकली जो एक्वाकल्चर के साथ जुड़े हुए किसान हैं उनकी इनकम बढ़ोतरी, उनके जीवन को अच्छे स्तर पर लेके जाना, उनको आत्मनिर्भर बनाना, उनमें बेसिकली गुड क्वालिटीज़ को प्रोड्यूस करना, उनके लेवल को इंक्रीज़ करना और उनको एक अच्छा जीवन प्रदान करवाना, इस तरफ से बढ़ते हुए यहाँ पर ई सेंटा को लॉन्च किया गया है। तो ई सेंटा बेसिकली एक्वाकल्चर के जो प्रोडक्ट्स होंगे उनकी मार्केटिंग करेगा, ठीक है, और ताकि ये जो फार्मर्स एक्वाकल्चर वाले इनका जो इनकम है वो बढ़ सके। Because at the end the government has set a target to increase the to double the farmers income by 2022, that is Ashok Dalwai committee, Ashok Dalwai committee. चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट एग्रीकल्चर की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने अभी अभी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एक एमओयू साइन किया है किसके साथ? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के साथ। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के साथ किस लिए? देश के अंदर जो फार्मर्स की इनकम है उसको इम्प्रूव करने के लिए, फार्मर्स इनकम। तो बेसिकली अभी छः राज्य चूज़ किए गए हैं इसके अंदर, सिक्स स्टेट को चूज़ किया गया है जिनके अंदर किसानों के हालात को इम्प्रूव करना है, जिसके चलते हुए मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के साथ एमओयू साइन किया गया माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के द्वारा। क्लियर? अब जैसे मैंने अभी बताया था कि the government of India set a target to double the farmers income by 2022, that is Ashok Dalwai committee. तो अभी छह राज्यों के अंदर बेसिकली फार्मर्स की इनकम को अच्छे लेवल पे लेके जाने के लिए स्कीम, ये एग्रीमेंट किया गया है। ये छह राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, आंध्र प्रदेश एंड राजस्थान। ये छह राज्य हैं जिनके अंदर ये स्कीम वर्क करेगी। तो इन राज्य के अंदर बेसिकली सौ विलेजेस में दस डिस्ट्रिक्ट के सौ विलेजेस में एक पायलट प्रोजेक्ट यहाँ पे चलाया जाएगा इन कंपनीज के द्वारा। माइक्रोसॉफ्ट है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है और एक और कंपनी यहाँ पे है that is crop data. Crop data. ये तीनों कंपनीज मिलके यहाँ पे तीनों कंपनीज क्या दो कंपनीज और एक मिनिस्ट्री वर्क के वर्क करेंगे यहाँ पर मिलकर फार्मर्स की इनकम को इम्प्रूव करने के लिए ये छह राज्य के अंदर, ये छह राज्य के अंदर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Next, Turkey bans the bitcoins and other crypto currency for payments. Turkey देश ने बिटकॉइंस को बैन कर दिया। देखिए बिटकॉइन और ये क्रिप्टो कॉइन्स क्या होते हैं? क्रिप्टो करेंसीज और I can say digital currencies. तो कुछ टाइम पहले दुनिया भर में लॉन्च हुई ये क्रिप्टो करेंसीज और डिजिटल करेंसीज, ये क्या है? तो देखिए कोडिंग की फॉर्म में ये करेंसीज यहाँ पर होती हैं, कोडिंग की फॉर्म में डिजिटल वे में ये करेंसीज होती हैं, कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस इनकी नहीं होती है, ये डिजिटल वे में ही काम करते हैं। इनको हम क्रिप्टो करेंसीज बोलते हैं, क्रिप्टो करेंसीज बोलते हैं। तो बिटकॉइन है यहाँ पे और भी क्रिप्टो करेंसीज हैं। अभी हुआ क्या, एक कार मेकर कंपनी है जो कि रोल्स रॉयस जैसी गाड़ियाँ भी बनाती है, तो टर्की के अंदर उसने यहाँ पर अनाउंस किया कि हम पेमेंट एक्सेप्ट कर लेंगे बिटकॉइन, बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसीज के तौर पे हम पेमेंट एक्सेप्ट कर लेंगे अगर आप गाड़ी खरीदते हो या कुछ भी खरीदते हो तो। ऐसे ही और भी कुछ कंपनीज ने अनाउंस किया धीरे धीरे, तो जिसके चलते हुए यहाँ पर टर्की का जो सेंट्रल बैंक है, ठीक है, उसने एक नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया कि आने वाली आने वाली एक मई से, ठीक है, जो टर्की देश है उसके अंदर जो क्रिप्टो करेंसीज हैं वो बंद कर दी जाएंगी, वो एक्सेप्ट नहीं करी जाएंगी, वो एक्सेप्ट नहीं करी जाएंगी, ठीक है। तो किसी भी माध्यम से इनको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा एज अ पेमेंट।
ये यहाँ पे अनाउंस किया गया टर्की की सरकार के द्वारा, टर्की के सेंट्रल बैंक के द्वारा, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज ने अनाउंस किया कि हम पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे इसके माध्यम से, इसके माध्यम से, तो यहाँ पर इसको बंद ही कर दिया गया सर, टर्की के सरकार के द्वारा। अब भारत की बात करें तो इंडिया में अभी तक ऐसी कोई कंपनी नहीं है जिसने ये अनाउंस किया हो कि वो बिटकॉइंस या क्रिप्टो करेंसीज के माध्यम से पेमेंट्स को एक्सेप्ट कर सकते हैं। हालांकि दुनिया भर में बहुत सारे देशों में ऐसा चल रहा है, बट भारत के अंदर अभी तक क्रिप्टो करेंसीज या बिटकॉइंस को लेके अभी तक कोई कायदे कानून इतने नहीं है। तो अभी मैं इसकी बात करूं, हालांकि बहुत सारे जो IT companies हैं, ये बहुत सारे IT workers, IT employees को यहाँ से हायर कर रहे हैं जो कि इस फील्ड में काम कर रहे हैं, जो कि इस फील्ड में वर्क कर रहे हैं, तो उनको यहाँ से हायर किया जा रहा है काम करने के लिए। बट इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ पर अभी तक इनको लेके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं दिए हैं। क्लियर? तो क्रिप्टो करेंसीज क्या आने वाले टाइम में भारत के अंदर इसका कोई स्कोप है? क्या इंडियन गवर्नमेंट इसको लेके कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाएगी? क्या इसको बंद कर दिया जाएगा इंडिया के अंदर? क्योंकि पहले कुछ क्राइसिस हुए थे बट अब कुछ भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अमेजन संभव वेंचर फंड। अमेजन संभव वेंचर फंड, अमेजन कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी, इसने 250 मिलियन डॉलर का एक वेंचर फंड लॉन्च किया है, that is for digitising the small and medium enterprises in India. Bharat के अंदर जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं इनको डिजिटाइजेशन में लेके आने के लिए अमेजन कंपनी ने एक वेंचर फंड चलाया जिसका जो अमाउंट है वो है 250 मिलियन डॉलर्स। अब इस फंड के अंदर क्या होगा, जो स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस हैं उनका डिजिटाइजेशन होगा, यानी कि डिजिटल वे में हम उनको लेके आएंगे। उसके बाद drive innovation, agri technology innovations to empower the farmers productivity and reach. Basically agriculture sector को और अच्छे लेवल पे हम इनोवेट इनोवेट करने की कोशिश करेंगे, फार्मर्स को एम्पावर करने की कोशिश यहाँ पे की जाएगी। उसके अलावा drive innovation in health tech to provide universal and quality health care. Health care ये आजकल की आज की सबसे एक इम्पॉर्टेंट डिमांड है, ठीक है। हम जानते हैं कि देश में कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस कितने ज़्यादा फिर से बढ़ने लगे हैं, तो हेल्थ सेक्टर जो हमारा है वो अच्छे लेवल पे होना चाहिए, नहीं तो आने वाली बीमारियों से हमारा जो जूझना है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अमेजन ने लॉन्च किया यहाँ पर संभव वेंचर फंड, संभव वेंचर फंड जिसका अमाउंट है 250 मिलियन डॉलर्स। आगे बढ़े तो Ghaziabad municipal corporation issues India first green bonds. Bharat के पहले ग्रीन बॉन्ड इशू किए हैं गाजियाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने। देखिए ये ग्रीन बॉन्ड क्या होते हैं, ग्रीन प्रोजेक्ट्स को ऊपर वर्क करने वाले बॉन्ड। ग्रीन प्रोजेक्ट मतलब एनर्जी सेविंग, साफ सफाई, ठीक है, उसको लेके काम करने वाले बॉन्ड। हालांकि इन ग्रीन बॉन्ड्स को यहाँ पर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट किया गया था 8 अप्रैल को, ठीक है। अब मैं इसकी बात करूँ गाजियाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की, तो 150 करोड़ रुपए इसने रेस किए हैं 8.1% पे।
ठीक है, इन ग्रीन बॉन्ड्स को इशू करने के लिए, इन ग्रीन बॉन्ड्स को इशू करने के लिए। The money will be use to clean up dirty water, गंदे पानी को क्लीन अप करने के लिए इसको यूज़ किया जाएगा। क्लियर। और जिसके चलते हुए बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पर आ, साफ़ पानी, ताकि जो इंडस्ट्रीज़ में अच्छे लेवल पे साफ़ पानी यूज़ हो सके, प्रोडक्ट्स बनाए जा सके, अच्छे लेवल पे कोई नुकसान ना हो, यहाँ पे इस पैसे को यूज़ किया जाएगा, that is Ghaziabad municipal corporation के द्वारा। नेक्स्ट हमारे पास आता है Axis Bank acquired the 12.99% stake in the Max Life Insurance to become a co-promoter. Axis Bank की जो एक्सिस सिक्योरिटीज पार्ट है, एक्सिस बैंक का जो एक्सिस सिक्योरिटी वाला पार्ट है, एक्सिस ग्रुप की जो एंटिटीज़ हैं, इन्होंने यहाँ पर 12.9 परसेंट, 12.99% स्टेक खरीदा है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के अंदर, और इतना स्टेक खरीदने के साथ साथ ये को प्रमोटर बन गया है। क्लियर। तो as per the permission from the Insurance Regulatory and Development Authority of India, यहाँ पे 12.99% स्टेक खरीद लिया गया है एक्सिस बैंक के द्वारा, एक्सिस की एंटिटीज़ के द्वारा। हालांकि as per the regulator, regulators की परमिशन के द्वारा जो मैक्सिमम जो इनको परमिशन मिली है वो 20% की मिली है, तो 7% और ये स्टेक खरीद सकते हैं, 7% स्टेक ये और खरीद सकते हैं, जो कि मुझे लगता है कि बहुत जल्दी इनके द्वारा खरीद लिया जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ता हूँ मैं। नेक्स्ट, एयरटेल पेमेंट बैंक। देखिए एयरटेल पेमेंट बैंक इंडिया का पहला पेमेंट बैंक था। इंडिया में जब पेमेंट बैंक्स की शुरुआत हुई तो इंडिया का पहला पेमेंट बैंक था एयरटेल पेमेंट बैंक। एयरटेल ने राजस्थान में अपनी पहली ब्रांच खोली थी, खोली थी 2017 में। हालांकि एयरटेल पेमेंट बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली के अंदर है, वो नई दिल्ली के अंदर है। तो इसने अभी एक नया kind of saving account launch किया जिसका नाम है rewards 123 saving account. Rewards 123 saving account. अब ये रिवॉर्ड्स 123 सेविंग अकाउंट के अंदर क्या होगा, ये basically different different kinds of services, offers launch करेगा और अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करवाएगा। That is from the digital transactions, digital transactions. अब बहुत ही इजीली कस्टमर यहाँ पर अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, ठीक है। और अगर उनका पहले ही एयरटेल पेमेंट बैंक में अकाउंट है तो वो इसको अपग्रेड करवा सकते हैं रिवॉर्ड्स 123 के अंदर। एयरटेल thanks का ऐप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वीडियो केवाईसी आप करवा सकते हैं वहाँ से। इसके अंदर जीरो मिनिमम बैलेंस रहेगा, free platinum online master card, debit card मिलेगा आपको। उसके बाद एक सालाना आपको नौ सौ साठ रुपये तक के ऑफर दिए जाएंगे, जो कि आपका नौ सौ साठ रुपये के सालाना बचत आपकी करवा पाएंगे। एयरटेल पेमेंट बैंक के द्वारा ये लॉन्च किया गया। इसके अलावा तीन सौ रुपये का यहाँ पर एक एनुअल फ़ी देना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी आप रिचार्जेस करेंगे, पोस्ट पेड का बिल पे करेंगे, ब्रॉडबैंड का रिचार्ज करेंगे या फिर डीटीएच का रिचार्ज करेंगे या अपने बेसिकली फ्रेंड्स को मनी ट्रांसफ़र करेंगे, कुछ भी पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो उसके लिए चलते हुए आपको काफ़ी बेनिफिट्स दिए जाएंगे, ठीक है। ये ऐप क्या कहती है कि एक परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा जब आप एक हज़ार रुपये यूपीआई से इस बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, और बट पर महीने मैक्सिमम दस रुपये ही मिल पाएंगे, हर महीने मैक्सिमम दस रुपये ही मिल पाएंगे। ये भी यहाँ पे लॉन्च किया गया है। चलिए, तो किसने लॉन्च किया? एयरटेल पेमेंट बैंक ने लॉन्च किया गया, लॉन्च किया rewards one two three. Next, RBI to set up the regulations review authority for one year from first of May. देखिए, RBI that is Reserve Bank of India ने अनाउंस किया कि वो रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी को अपॉइंट कर रहा है, सेटअप कर रहा है from the first of May, ठीक है। ये रेगुलेटरी एंड सुपरवाइजरी इंस्ट्रक्शंस को फॉलोअप करवाने के लिए इसको बनाया गया है। आरबीआई जो वर्क करता है, आरबीआई के जो जो फंक्शंस हैं उनको प्रॉपर स्ट्रीमलाइन वर्क के साथ, प्रॉपर टाइमलाइन के साथ साथ, प्रॉपर गाइडलाइंस के साथ साथ इफेक्टिव वे में लेके आने के लिए ये सारा काम किया जा रहा है। ये रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी बनाई जा रही है ताकि आरबीआई के जो रेगुलेशंस हैं वो प्रॉपर वे में वर्क करें, प्रॉपर वे में वर्क करें। क्लियर? एक साल के लिए चलाया बनाया जा रहा है, उसके बाद आरबीआई देखेगा तो एक्सटेंड करेगा। हाँ, कौन ऑपरेट करेगा, कौन इसका चेयरपर्सन रहेगा, तो आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर राजेश्वर राव जी, एम राजेश्वर राव जी इसके चेयरपर्सन रहेंगे, ठीक है। ये इसके हेड रहेंगे इस रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी के, इस रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी के हेड ये रहेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ हमें कहती है कि आरबीएल बैंक जो हमारा है, आरबीएल बैंक की अगर मैं बात करूँ तो ये 1943 में लगभग बना था और इसका जो पुराना नाम था वो रत्नाकर बैंक था, रत्नाकर बैंक मुंबई में हेडक्वार्टर है इसका, मुंबई का बैंक है ये आरबीएल बैंक। तो इसने अभी मास्टर कार्ड के साथ, मास्टर कार्ड जो कि एक फॉरेन प्रोडक्ट है, इसके साथ मिलके पे बाय पे पे बाय बैंक ऐप को लॉन्च किया है, ठीक है। Pay by bank app launch करने जा रहा है। तो ये पे बाय बैंक ऐप क्या है? बेसिकली इसके अंदर mobile based customer friendly payment solution है, जिसके चलते हुए जो डिजिटल पेमेंट्स को आप बहुत ही ईजी वे में कर पाएंगे, डिजिटल पेमेंट्स को बहुत ही ईजी वे में आप पे कर पाएंगे। तो जिसके चलते हुए ये पे बाय बैंक ऐप लॉन्च किया गया है by the RBL bank, by the RBL bank. तो आज की class के अंदर बच्चों हमने कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमी से रिलेटेड current affairs को डिस्कस किया है। अगर आपको class के थ्रू आउट कोई भी प्रॉब्लम लगी, कुछ भी डाउट लगा, कुछ भी समझ में नहीं आया, you can write in the comment section. आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, आप कमेंट सेक्शन में लिख के हमें अपने व्यूज़ दीजिए कि आपको क्या कुछ समझ में आया नहीं आया, कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में लिखिए। इसके अलावा हमारे current affairs के कोर्सेज ऑन गोइंग हैं, चलते जा रहे हैं, जिनका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप किसी पर्टिकुलर एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो go there and check out our courses. And Don't forget to subscribe the channel and press the bell icon. Bell icon को प्रेस करना नहीं भूलना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है अगर अभी तक नहीं किया है तो, ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहे। तो आज की class को मैं यहीं समाप्त करूंगा, मिलेंगे नेक्स्ट क्लासेस के अंदर। It's all for today, thank you so much and all the best.